दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फ्रांस दौरे के बाद मीडिया में काफी हद तक चर्चा है कि भारत फ्रांस से 26 rafale m एयरक्राफ्टों को परचेस करेगा। वहीं पे दोस्तों, खबर के मुताबिक डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा भी राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ही अनुमति दिया गया है, लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो बताया जा रहा है कि शायद इलेक्शन से पहले भारत के द्वारा राफेल एयरक्राफ्टों को परचेज ना किया जाए। पर दोस्तों, ये बात तो साफ हो चुका है कि भारत अपने नेवी के जरूरतों को पूरा करने के लिए फ्रांस से राफेल एयरक्राफ्टों को ही खरीदेगा। पर क्या आप लोगों को पता है कि भारत का ये जो एक डिसीजन है ये अमेरिका के बोइंग कंपनी के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है और दूसरी तरफ इससे F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों का भविष्य संपूर्ण रूप से समाप्त हो जाएगा। अब दोस्तों, ये जो Boeing F A eighteen super hornet aircraft है ये असल में एक बहुत ही सक्सेसफुल और बहुत ही फेमस एयरक्राफ्ट है जिसे बहुत बड़े मात्रा में अमेरिकी नेवी के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। और दोस्तों, इसके जो प्रीवियस वर्जन था मतलब F A eighteen hornet aircraft, ये तो कई सारे देशों के द्वारा दशकों से इस्तेमाल किया जा रहा है और इसी कारण की वजह से F A eighteen एयरक्राफ्टों को एक सक्सेसफुल एयरक्राफ्ट माना जाता है। पर इसके सुपर हॉर्नेट वेरिएंट मतलब F A eighteen E F एयरक्राफ्टों को लेके अमेरिका को उस तरीके से सक्सेस नहीं मिला जिस तरीके से प्रीवियस वर्जन को मिला था। बोइंग कंपनी के द्वारा F A eighteen super hornet वेरिएंटों को कई सारे देशों को बेचने का तो प्रयास किया गया, लेकिन सफलता केवल मात्र ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स और कुवैती एयरफोर्स को लेके ही मिला। और वो भी दोस्तों इन एयरफोर्सों के तरफ से बहुत बड़े मात्रा में इन एयरक्राफ्टों को नहीं बल्कि काफी छोटे मात्रा में इन एयरक्राफ्टों को परचेज किया गया है। पर बोइंग कंपनी का एक एक्सपेक्टेशन था कि Bharat F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को एटलीस्ट अपने नेवी के लिए खरीदेगा। इवन दोस्तों देखा जाए तो F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को बोइंग कंपनी के द्वारा लगातार भारत के सामने अलग अलग टेंडर में ऑफर किया जा चुका है, लेकिन हर बार अमेरिकी कंपनी बोइंग को मात ही खाना पड़ा। और दोस्तों इस बार भारत की तरफ से बोइंग के F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को रिजेक्ट करने के बाद एक तरीके से F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के चैप्टर ही समाप्त हो जाएगा। दोस्तों मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि बोइंग की तरफ से F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन लाइन है उसे साल 2025 तक बंद कर देने का बात कहा गया है। मतलब फिलहाल जो बचे कुछ ऑर्डर है उसे बनाने के बाद साल 2025 के बाद से और F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन नहीं होगा। और जहां पे Boeing F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को प्रोड्यूस कर रहा था वहां पे शायद कोई और एयरक्राफ्ट को प्रोड्यूस करेगा। और दोस्तों बोइंग के इन एयरक्राफ्टों के सामने एक आखिरी आशा था भारत, और अगर भारत की तरफ से अपने टेंडर के अंतर्गत F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाता तो शायद 2025 तक इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटीज को बंद ना किया जाता। ऊपर से दोस्तों भारत की तरफ से एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद अन्य देशों से भी ऑर्डर मिलने का एक एक्सपेक्टेशन था जो कि इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन लाइन को फर्दर कंटिन्यू कर सकता था। पर भारत की तरफ से ही इन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर और कोई ऑर्डर नहीं दिया गया तो दूसरे देशों की तरफ से भी इंटरेस्ट कैसे बढ़ेगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि भारत की तरफ से राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने से पहले राफेल एयरक्राफ्टों के भी प्रोडक्शन और सप्लाई इतना अधिक नहीं था, इवन इसका डिमांड भी ना के बराबर था। भारत से पहले कुछ ही देशों की तरफ से काफी लिमिटेड संख्या में राफेल एयरक्राफ्टों को परचेस किया गया था, लेकिन भारत के द्वारा राफेल एयरक्राफ्ट को खरीदने के बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि डसॉल्ट एविएशन में जान आ गया और लगातार डसॉल्ट एविएशन को अलग अलग देशों से बड़े मात्रा में राफेल एयरक्राफ्टों का ऑर्डर मिलने लगा। और इन्हीं कारणों की वजह से बोइंग के F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के लिए भारत एक आशा का किरण बना हुआ था, लेकिन भारत की तरफ से ही उस किरण को अब बुझा दिया गया है। हालांकि दोस्तों अभी भी एक छोटा सा आशा का किरण एम आर F A मतलब इंडियन एयरफोर्स के 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के तहत बचा हुआ है, लेकिन मेरा मानना यह है कि शायद साल 2025 से पहले भारत के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को परचेस करने के तहत आगे ना बढ़ा जाए। और दोस्तों शायद इन्हीं कारणों की वजह से बोइंग कंपनी की तरफ से भी F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स के टेंडर से विड्रॉल करने को लेकर सोचा जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक पहले टेंडर में अमेरिका के द्वारा दो एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया था, जिनमें एक तो बोइंग के F A eighteen super hornet था, जबकि दूसरी तरफ लॉकहीड मार्टिन के एफ सिक्सटी वन एयरक्राफ्टों के एक अपग्रेडेड वेरिएंट मतलब एफ ट्वेंटी वन था। लेकिन बाद में फिर से बोइंग कंपनी की तरफ से और एक एयरक्राफ्ट को एंटर किया करवाया गया और दोस्तों ये एयरक्राफ्ट था F fifteen E X. F fifteen E X एयरक्राफ्टों के एंट्री के बाद रिपोर्ट के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि अमेरिका शायद F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को टेंडर से विड्रॉल कर ले। और दोस्तों अगर फॉर्मली इसे विड्रॉल कर लिया जाता है तो F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के जो चैप्टर है वो समाप्त हो जाएगा, मतलब और अमेरिका के इन एयरक्राफ्टों को ना कोई देश परचेस कर पाएगा और ना ही अमेरिका इन एयरक्राफ्टों को और प्रोड्यूस करेगा। और दोस्तों इसका मतलब सिंपल ये है कि भारत का एक इनकार अमेरिका के पांच दशक पुराने एयरक्राफ्टों के चैप्टर को ही क्लोज कर देगा। दोस्तों रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि बोइंग कंपनी के पास केवल मात्र 20 F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को ही प्रोड्यूस करने को लेकर ऑर्डर है और वो ऑर्डर भी अमेरिकी नेवी के तरफ से ही दिया गया है। और बोइंग जैसे बड़े कंपनी को 20 एयरक्राफ्ट निर्माण करने के लिए शायद ज्यादा समय ना लगे, लेकिन फिर भी साल 2025 तक प्रोडक्शन लाइन को कंटिन्यू रखने के पीछे केवल मात्र एक ही मकसद है और वो है इंडिया की M R F A tender. हालांकि दोस्तों अगर भारत के द्वारा नेवी के एयरक्राफ्ट के टेंडर के अंतर्गत F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के तहत आगे बढ़ा जाता तो शायद M R F A tender के लिए भी F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के जो संभावनाएं था वो टिका रहता। लेकिन दोस्तों भारत के द्वारा इस टेंडर में अगर एयरक्राफ्टों को रिजेक्ट किया गया तो सिंपली माना जा रहा है कि अगले टेंडर में भी F A eighteen super hornet का चांस ना के बराबर है। हालांकि फिर भी अमेरिका साल 2025 तक इन 20 एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर प्रोडक्शन लाइन को लंबा खींचेगा ताकि आखिरी तक इंतजार किया जा सके। हालांकि दोस्तों अगर भारत के द्वारा F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों को खरीदा जाता तो मेरा मानना यह है कि शायद राफेल एयरक्राफ्टों के मुकाबले में भारत को F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के डिलीवरी और जल्दी हो सकता, क्योंकि फिलहाल बोइंग के पास एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर ज्यादा ऑर्डर नहीं है और ऑर्डर कम होने के कारण जल्द से जल्द एयरक्राफ्टों को प्रोड्यूस बोइंग कर पाता। पर राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद बताया जा रहा है कि कम से कम 36 महीना लगेगा भारत को पहला एयरक्राफ्ट डिलीवर करने को लेकर। लेकिन फ्रांस की तरफ से एटलीस्ट ये भरोसा दिया गया है कि भारत के ट्रेनिंग को लेकर फ्रेंच नेवी के कम से कम 2 से 4 एयरक्राफ्टों को इंडिया भेजा जाएगा ताकि indian navy के पायलटों के ट्रेनिंग को लेकर किसी भी तरीके का कोई मुश्किल ना हो। हालांकि दोस्तों राफेल एयरक्राफ्टों को लेकर एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी चल रहा है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि फ्रांस के दौरे के बाद जो जॉइंट स्टेटमेंट है वहां पे किसी भी तरीके से राफेल एयरक्राफ्टों के डील का जिक्र नहीं हुआ है। हालांकि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है उसके द्वारा राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर अप्रूवल दे दिया गया है, जिसका मतलब तो ये है कि भारत राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदेगा, पर शायद डील के ऊपर जल्दी हस्ताक्षर ना हो और ये हस्ताक्षर शायद 2024 के इलेक्शन के बाद ही हो। अब दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि भारत में किस तरीके से ऐसे मुद्दों को भी इलेक्शन के लिए मुद्दे के रूप में बनाया जाता है और किस तरीके से पिछले बार भी राफेल एयरक्राफ्टों के डील को एक बहुत बड़ा मुद्दा बना के पॉलिटिक्स किया गया और कुछ पार्टियों के द्वारा राफेल के थ्रू गवर्नमेंट के ऊपर निशाना साधा गया था। हालाँकि दोस्तों, उस निशाने साधने के दरमियान कुछ तो हुआ नहीं और दूध का दूध और पानी का पानी हो गया, लेकिन इस बार पिछले बार के जो कॉन्ट्रोवर्सी या फिर कहे तो पॉलिटिक्स हुआ था, उसे देखते हुए शायद गवर्नमेंट की तरफ़ से रिस्क ना लिया जाए। क्योंकि दोस्तों, फिर से अगर इलेक्शन से पहले कोई डील होता है तो इसका मुद्दा ऑब्वियसली अपोजिशन पार्टी की तरफ़ से बनाया जाएगा और एटलीस्ट इतने जल्दी इस मुद्दे को ठंडा नहीं किया जाएगा। हालाँकि अगले साल मई महीने तक ही इलेक्शन होगा, जिसका मतलब यह है कि इलेक्शन और पॉलिटिक्स के कारण indian navy के जो मॉडर्नाइजेशन है वो एक साल और अतिरिक्त डिले होगा। अब दोस्तों, इस तरीके से अगर केवल मात्र पॉलिटिक्स और इलेक्शन के कारण भारत के जो महत्वपूर्ण डिफेंस प्रोजेक्ट है वो डिले हो तो ये भारत के मॉडर्नाइजेशन के लिए या फिर कहे तो आर्म फोर्सेस के मॉडर्नाइजेशन के लिए एक बहुत बड़ा बाधा होगा। हालाँकि भारत में ये सब जो चीज़ है ये काफ़ी नॉर्मल है। इवन आप लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से इससे पहले भी कई तरीके के डिफेंस डीलों के अंदर घोटाला किया गया और किस तरीके से डिफेंस डीलों को हर बार इलेक्शन के दरमियान मुद्दे के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, मैं यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर पार्टी का नाम नहीं ले रहा हूँ क्योंकि भारत में ये चीज़ लगभग हर एक पार्टी की तरफ़ से किया जाता है और शायद इन्हीं कारणों की वजह से जो गवर्नमेंट है वो इलेक्शन से पहले किसी भी तरीके का रिस्क लेना नहीं चाहता है। माना जा रहा है कि जनरल इलेक्शन के बाद ही नए गवर्नमेंट की तरफ़ से डील के ऊपर हस्ताक्षर किया जाएगा। हालाँकि इसका मतलब ये नहीं है कि मई महीने में इलेक्शन होने के तुरंत बाद ही डील के ऊपर हस्ताक्षर हो। दोस्तों, किसी भी नए गवर्नमेंट को फॉर्म करने के बाद कम से कम छह महीना लग जाता है कोई नए बड़े डिसीज़न लेने के लिए। इसीलिए एटलीस्ट डेढ़ साल के बाद ही नेवी के rafale m एयरक्राफ्टों को लेकर डील के ऊपर हस्ताक्षर हो सकता है। और दोस्तों, डेढ़ साल मतलब साल 2024 के अंत और उसके बाद अगर 36 महीने के अंतराल में डसॉल्ट एविएशन के द्वारा भारत को rafale m एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जाता है तो भारत को अपना पहला राफेल मिलते मिलते साल 2027 हो जाएगा। दूसरी तरफ़ दोस्तों, यही सिचुएशन 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर को लेकर भी है और दोस्तों, हर बार ये करप्शन और ये करप्शन के जो चार्जेस है या फिर कहे तो जो एलिगेशन है, उसे अवॉइड करने के लिए जो प्रोसेस अपनाया जाता है वो इतना लेंदी होता है कि दशकों बीत जाता है कोई नए डील को संपूर्ण करने के लिए। और दोस्तों, जब नए डील संपूर्ण होने का मौका आता है तो कोई ना कोई इलेक्शन या कोई ना कोई पॉलिटिकल क्राइसिस लगा रहता है, जिसके कारण फिर से इसे डिले करना होता है। ऊपर से दोस्तों, अगर गवर्नमेंट परिवर्तित होता है तो ये और मुश्किल पैदा कर सकता है, क्योंकि नए गवर्नमेंट आने के बाद किस तरीके से डिसीज़न लिया जाएगा, पुराने गवर्नमेंट के डिसीजनों को कंटिन्यू किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, ये भी एक बात है। और दोस्तों, मेरा मानना यह है कि अगर कोई अन्य गवर्नमेंट आता है तो शायद rafale m जैसे एयरक्राफ्टों के डील को और आगे ना बढ़ाए। पर दोस्तों, अन्य गवर्नमेंट आने का संभावनाएँ भी फ़िलहाल भारत के जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसमें ना के बराबर है। मतलब फिर से यही गवर्नमेंट कंटिन्यू हो सकता है और दोस्तों, यही गवर्नमेंट कंटिन्यू होने के बाद rafale m डील के ऊपर हस्ताक्षर होगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत में जो पॉलिटिक्स हो रहा है इससे मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन में कितना बड़ा असर पड़ रहा है, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।